Hello friends, स्वागत है आपका हमारे YouTube channel Gk tracker पे। देखिए फ्रेंड्स, इस वीडियो के अंदर हम बात करने वाले हैं बजट से संबंधित जितने भी महत्वपूर्ण प्रश्न हैं, चाहे वो बजट के नाम को लेकर हो, चाहे वो ये हो कि भारत का पहला बजट किसने पेश किया था, आज़ाद भारत का पहला बजट किसने पेश किया था, गणतंत्र भारत का पहला बजट किसने पेश किया था, पहला प्रधानमंत्री कौन था जिसने बजट पेश किया था, या फिर दो हज़ार इक्कीस का जो ये बजट आया है इससे संबंधित जितने भी महत्वपूर्ण पॉइंट है हमारे एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू के लिए, उन सभी क्वेश्चंस को हम इस वीडियो के अंदर देखने वाले हैं। वो सारे बातें हम यहाँ पर देखने वाले हैं। तो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। अगर आपने अभी तक वीडियो को लाइक नहीं किया है, वीडियो को लाइक ज़रूर करें। चलिए फ्रेंड, वीडियो स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले बात करते हैं बजट शब्द का अर्थ क्या होता है। देखिए, बजट शब्द का अर्थ होता है चमड़े का थैला। तो ये आपको ध्यान रखना है, बजट शब्द का अर्थ क्या होता है, चमड़े का थैला होता है। और बजट जो शब्द है ये किस भाषा का शब्द है, कई बार पूछ लिया जाता है, या फिर इसकी उत्पत्ति किस भाषा से हुई है, तो ये फ्रेंच भाषा या इसकी उत्पत्ति फ्रेंच भाषा से हुई है। ठीक है, चलिए अगला पॉइंट देखते हैं, भारतीय बजट व्यवस्था का जनक किसे माना जाता है। देखिए, भारतीय बजट व्यवस्था का जनक आपने कई बार पढ़ा होगा, जेम्स विल्सन को माना जाता है। ठीक है, और इसी ने भारत में सबसे पहला बजट पेश किया था। अगर प्रश्न बन जाए भारत का सर्वप्रथम बजट किसने पेश किया था, जेम्स विल्सन ने 18 फरवरी 1960 को। ठीक है, तो पहला बजट भारत का किसने पेश किया, जेम्स विल्सन ने। अब बात करते हैं आज़ाद भारत का पहला बजट किसने पेश किया था, तो ये पेश किया था आर के षणम षणमुखम चेट्टी ने। ठीक है, तो आज़ाद भारत की बात हो रही है। ठीक है, यानी कि कब किया था इन्होंने, 26 नवंबर उन्नीस सौ सैंतालीस को आर के षणमुखम चेट्टी ने जो स्वतंत्र इंडिया था उसका पहला बजट पेश किया था। ठीक है, एक और इंपॉर्टेंट बात बनती है यहाँ से, देखिए हमने आज़ाद भारत तो देख लिया, भारत का भी पहला देख लिया, अब बात बनती है गणतंत्र भारत का, यानी कि जब संविधान लागू हो गया था तो गणतंत्र भारत का पहला जो बजट था वो किसने पेश किया था, वो पेश किया था जॉन मथाई ने। ठीक है, जॉन मथाई ने गणतंत्र भारत का, रिपब्लिक इंडिया का सबसे पहला बजट पेश किया था। कब किया था, 28 जनवरी 1950 को। ठीक है, ये आपको ध्यान में रखना है। तो तीन अलग-अलग क्वेश्चन हैं, तीनों के आंसर अलग-अलग हैं। अच्छा, अगली बात है यहाँ पर देखिए, अंतरिम बजट को क्या कहा जाता है। आपको पता होगा जब जहाँ पे जिस साल चुनाव होते हैं उस साल पूरा बजट नहीं आता है, उस साल अंतरिम बजट आता है। अंतरिम बजट को क्या कहा जाता है, अंतरिम बजट को कहा जाता है मिनी बजट या फिर वोट ऑन अकाउंट। तो ये दोनों नामों से जाना जाता है अंतरिम बजट को, ये आपको ध्यान में रखना है। ठीक है, वोट ऑन अकाउंट या मिनी बजट की वैलिडिटी जो होती है वो कितनी होती है वो आप मुझे कमेंट करके बताएंगे। ये पेपर में पूछा गया प्रश्न है, एसएससी इसको कई बार पूछ चुका है कि वोट ऑन अकाउंट जो होता है इसकी वैलिडिटी कितनी होती है। ठीक है, अब बात करते हैं कि बजट शब्द के लिए या बजट के लिए पहली बार अंतरिम शब्द का प्रयोग किसने किया था। तो पहली बार अंतरिम शब्द का प्रयोग जो भारत के पहले वित्त मंत्री थे आर के षणमुखम चेट्टी, इन्होंने ही किया था। ठीक है, तो ये आपको बात याद रखनी है कि अंतरिम बजट के लिए क्या-क्या कहा जाता है।
कमेंट करके आप मुझे बताएंगे वैलिडिटी कितनी होती है इसकी, ठीक है, वोट ऑन अकाउंट की या मिनी बजट की, और शब्द किसने यूज़ किया था पहली बार, आर के षणमुखम चेट्टी ने। अब बात करते हैं भारत बजट पेश करने वाले पहले प्रधानमंत्री कौन है। देखिए अभी तक कुल कितने प्रधानमंत्रियों ने बजट पेश किया है, कुल तीन प्रधानमंत्रियों ने अभी तक बजट पेश किया है, ठीक है। सबसे पहले कौन थे? सबसे पहले थे जवाहरलाल नेहरू। तो अगर आपको प्रश्न बन जाए अभी तक कुल कितने प्रधानमंत्रियों ने बजट पेश किया है प्रधानमंत्री रहते हुए, ठीक है फ्रेंड्स, प्रधानमंत्री रहते हुए बतौर प्रधानमंत्री कितनों ने किया है, तीन लोगों ने किया है, जिनमें पहले थे जवाहरलाल नेहरू और अन्य तीन कौन-कौन थे उनको देख लेते हैं। अन्य तीन हैं, जवाहरलाल नेहरू तो हैं ही, हम देख चुके हैं, ठीक है। फिर है इंदिरा गांधी भी हैं और राजीव गांधी भी हैं। तो यानी कि तीनों के तीनों जो हैं ये जवाहरलाल नेहरू हो, इंदिरा गांधी और राजीव गांधी, इन तीनों ने प्रधानमंत्री रहते हुए बजट पेश किया था। इंदिरा गांधी की अगर हम बात करें तो इंदिरा गांधी भारत की पहली महिला वित्त मंत्री हैं, ये आपको ध्यान में रखना है, ठीक है। जब ये बतौर प्रधानमंत्री थे तो इन्होंने ये डिपार्टमेंट अपने पास रखा था, ठीक है। तो अगर पूछा जाए भारत की पहली महिला वित्त मंत्री कौन है, सिर्फ इतना पूछा जाए तो फिर है इंदिरा गांधी। लेकिन अगर पूछा जाए भारत की पहली पूर्णकालिक वित्त मंत्री कौन है तो फिर जो वर्तमान में है निर्मला सीतारमण, ठीक है। चलिए अगला क्वेश्चन है यहाँ पर जो बनता है कि सर्वाधिक बार बजट पेश किसने किया है। तो अभी तक भारत के इतिहास में सबसे ज़्यादा 10 बार इन्होंने बजट पेश किया है। इनका नाम है मोरारजी देसाई और आपको पता है ये भारत के सबसे जो उम्रदराज प्रधानमंत्री हैं वो भी यही हैं, ठीक है। सबसे यंगेस्ट कौन है कमेंट करके आप मुझे बताएंगे। तो सबसे ज़्यादा बार इन्होंने बजट पेश किया है 10 बार, लेकिन ये उस समय प्रधानमंत्री नहीं थे, इसीलिए उस सूची में इनका नाम नहीं है जिन्होंने बतौर प्रधानमंत्री बजट को पेश किया था, ठीक है। चलिए अगला देखते हैं। अगला जो इंपॉर्टेंट है, बजट के लिए संविधान में किस शब्द का प्रयोग किया गया है। देखिए ये प्रश्न दो तरीके से बनता है। पहला कि बजट शब्द की किस संविधान के आर्टिकल में यूज़ किया गया है, तो आपको ध्यान रखना है बजट संविधान में कहीं भी यूज़ नहीं किया गया है। बजट शब्द का पूरे संविधान के अंदर कहीं पर भी प्रयोग नहीं किया गया है। क्या प्रयोग किया गया है इसके लिए? वार्षिक वित्तीय विवरण इसके लिए प्रयोग किया गया है या फिर एनुअल फाइनेंशियल स्टेटमेंट, ठीक है। तो बजट शब्द के लिए संविधान के अंदर कौन सा शब्द का प्रयोग किया गया है, तो आपको ध्यान रखना है वार्षिक वित्तीय विवरण या फिर एनुअल फाइनेंशियल स्टेटमेंट शब्द का प्रयोग किया गया है। अगर पूछेगा किस आर्टिकल में ये प्रयोग किया गया है तो आर्टिकल है आर्टिकल 112, ठीक है। तो संविधान में एनुअल फाइनेंशियल सिस्टम शब्द का प्रयोग बजट के लिए किया गया है और आर्टिकल 112 में ये संबंधित है, ठीक है। अब बात करते हैं बजट 2021-22 जो आया है 1 फरवरी 2021 को, ठीक है, इसके बारे में बात करते हैं और यहाँ से हमारे लिए जो इम्पोर्टेंट इम्पोर्टेंट बातें हैं उनको देखेंगे, क्योंकि एग्जाम में कई बार सीधा नंबर पूछ लिया जाता है कि इस चीज़ के लिए, इस योजना के लिए कितने करोड़ रुपए या कितनों का, कितनी राशि सरकार ने आवंटित की है। तो चलिए इसको अब देखते हैं। देखिए 2021-22 का बजट है। सबसे पहले इसको कब पेश किया गया? पेश किया गया 1 फरवरी 2021 को, ठीक है। किसने पेश किया? वित्त मंत्री निर्मला सीतारमण ने इसको पेश किया। और ये कौन है? पहली पूर्णकालिक वित्त मंत्री, ठीक है। इंदिरा गांधी भी वित्त मंत्री थी, लेकिन वो पूर्णकालिक नहीं थी, वो प्रधानमंत्री थी और ऐसा बोल सकते हो कि पार्ट टाइम उनके पास ये डिपार्टमेंट था, ठीक है। लेकिन पहली पूर्णकालिक कौन है? तो उनका नाम है निर्मला सीतारमण। और इन्होंने लगातार तीसरी बार बजट पेश किया है। तो अगर आपको ऐसा प्रश्न बन जाए, देखिए हमने ऊपर पढ़ लिया सबसे ज़्यादा बजट बार किसने पेश किया है, सबसे ज़्यादा बार मोरारजी देसाई ने 10 बार। अगर पूछा जाए सबसे ज़्यादा बार महिला कौन है, तो फिर आप बता सकते हैं निर्मला सीतारमण। इन्होंने लगातार तीसरी बार बजट पेश किया है और ऐसा करने वाली ये पहली महिला हैं। अगला जो विशेषता है इस बजट में, देखिए टैबलेट के माध्यम से इन्होंने बजट को पेश किया था। किसके माध्यम से? टैबलेट के माध्यम से, यानी कि ये भारत का, आज़ाद भारत का या संपूर्ण भारत के इतिहास में ये भारत का क्या था? पहला पेपरलेस बजट था। अगर आपको प्रश्न बन जाए इनमें से कौन सा बजट भारत का पहला पेपरलेस बजट था, आपका आंसर होगा बजट 2021-22, ठीक है। तो 2021 का जो बजट है ये कैसा है? पेपरलेस बजट है। अगला है यहाँ पर पॉइंट हमारा, बजट कितने स्तंभों पर टिका है? तो बजट जो है वो छह स्तंभों पर टिका है। अगर ये प्रश्न पेपर में बन सकता है, आपको चार ऑप्शन दे देगा, तीन इनमें से देगा, चौथा कुछ और दे देगा, आपको सेलेक्ट करना है इनमें से कौन नहीं है। तो कौन कौन से हैं उनको देख लेते हैं। देखिए स्वास्थ्य एवं और कल्याण, स्वास्थ्य और कल्याण एक स्तंभ है, दूसरा है भौतिक और वित्तीय पूंजी और अवसंरचना, तीसरा है आकांक्षी भारत के लिए समावेशी विकास, चौथा मानव पूंजी में नवजीवन का संचार करना, पांचवा नवाचार अनुसंधान और विकास, और छठवां और अंतिम न्यूनतम सरकार और अधिकतम शासन। तो ये छह स्तंभ हैं जिसके ऊपर हमारा जो बजट है वो टिका हुआ है। एक और चीज़ फ्रेंड, आप मुझे कमेंट करके बताएंगे कि 2017 से पहले बजट कब पेश होता था, ठीक है। अभी तो आपको पता है ना 1 फरवरी को पेश होता है बजट, लेकिन 2017 से पहले बजट 1 फरवरी को पेश नहीं होता था, कब होता था ये आप मुझे कमेंट करके बताएंगे, ठीक है। अगला है किस योजना को वित्त मंत्री ने मिनी बजट कहा है। देखिए ऐसे जो इंपॉर्टेंट पॉइंट है ये हमारे एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू के लिए काफ़ी इंपॉर्टेंट है और इसीलिए हम इसको यहाँ पर पढ़ रहे हैं। तो देखिए वित्त मंत्री ने, वित्त मंत्री कौन है? निर्मला सीतारमण, ठीक है। वित्त मंत्री ने मिनी बजट किसको कहा है? तो उन्होंने कहा है जो आत्मनिर्भर भारत योजना है उसको इन्होंने जो मिनी बजट है उसकी संज्ञा इन्होंने दी है, ठीक है। चलिए अगला इंपॉर्टेंट पॉइंट है कोविड वैक्सीन के लिए कितनी राशि दी गई है। कोविड वैक्सीन के लिए कितनी धनराशि, तो कोविड वैक्सीनेशन जो हो रहा है भारत में, ठीक है, उसके लिए पैंतीस हज़ार करोड़ रुपए की धनराशि सरकार ने दी है, ठीक है। तो ये आपको ध्यान रखना है, नंबर केवल पूछा जा सकता है क्योंकि मुझे याद है एक एग्जाम में सीधा प्रश्न बना था कि इस साल जो इस वित्तीय वर्ष में भारत का जो जीएसटी कलेक्शन है वो कितना है, और वहाँ पर पॉइंट में भी दिया गया था, ठीक है। तो नंबर डायरेक्टली पेपर में बन सकता है। तो वैक्सीनेशन के लिए कितना रुपये दिया है? पैंतीस हज़ार करोड़। फिर बात आते हैं दूसरा, स्वच्छ भारत शहरी स्वच्छ भारत मिशन के लिए कितनी धनराशि दी गई है? तो शहरी स्वच्छ भारत मिशन के लिए इकतालीस हज़ार करोड़ रुपए यहाँ पर दिए गए हैं, ठीक है, बजट 2021-22 में, ठीक है। कब के लिए लागू रहेगा कई बार भी पूछा जा सकता है। तो वित्तीय वर्ष जो होगा वो वित्तीय वर्ष 2021-22 होगा। अगला जो इंपॉर्टेंट इसके अंदर बताया गया, देखिए जो इस साल जनगणना होगी 2021 में, आपको पता है हर 10 साल में जनगणना होती है, उसके आंकड़े आते हैं। तो जो जनगणना होगी वो होगी डिजिटल जनगणना, और ये कौन से नंबर की है? ये है सोलहवीं जनगणना, ठीक है। तो सोलहवीं जनगणना किस प्रकार की होगी? डिजिटल जनगणना होगी, और ये भारत की पहली डिजिटल जनगणना है। और इसके लिए कितने रुपए आवंटित किए गए हैं? तो वो है तीन हज़ार सात सौ अड़सठ करोड़। देखिए इस साल जनगणना होनी है तो काफ़ी इंपॉर्टेंट ये क्वेश्चन है कि जनगणना के लिए सरकार ने कितने रुपए का बजट यहाँ पर दिया है। तो कितना है? लगभग सैंतीस अड़सठ करोड़, ठीक है, सैंतीस सौ करोड़ आप इसको ऐसे में याद रख सकते हैं। अगला जो इंपॉर्टेंट पॉइंट है वो है वायु प्रदूषण। तो वायु प्रदूषण से निपटने के लिए सरकार ने कितने रुपए दिए हैं यहाँ पर? तो कितने रुपए आवंटित किए जाएंगे? बाईस सौ सत्रह करोड़ रुपए यहाँ पर दिए जाएंगे, ठीक है। दो हज़ार दो सौ सत्रह करोड़ रुपए किसके लिए? वायु प्रदूषण से निपटने के लिए। अगला है डिजिटल पेमेंट को बढ़ावा देने के लिए सरकार ने कितने रुपए का बजट यहाँ पर दिया है? तो पंद्रह सौ करोड़ किसके लिए? डिजिटल पेमेंट या डिजिटल इंडिया के लिए, ठीक है। तो डिजिटल पेमेंट को बढ़ावा देने के लिए कितने करोड़ रुपए का यहाँ पर लाया गया है? पंद्रह सौ करोड़ का, ठीक है। रेल बजट की बात करें, देखिए अभी आपको पता होगा दो हज़ार सत्रह से पहले रेल बजट और जो ये वाला बजट होता था, ठीक है, नॉर्मल बजट, आम बजट, ये दोनों अलग-अलग पेश होते थे। लेकिन दो हज़ार सत्रह के बाद से इनको क्या कर दिया गया? एक बजट कर दिया गया। रेल बजट कितना होगा? एक दशमलव एक लाख करोड़ होगा रेल बजट, ठीक है। परिवहन मंत्रालय यानी कि जो सड़कें बनेगी उनके लिए कितना बजट दिया गया है? तो एक दशमलव एक आठ लाख करोड़ है। तो आपको दोनों याद रखने हैं, रेल भी याद रखना है और परिवहन मंत्रालय भी याद रखना है, ठीक है। रेल मंत्री कौन है हमारे? पीयूष गोयल हैं। और परिवहन मंत्री कौन है अभी भारत के? ये परिवहन मंत्रालय जो है वो किसके अधीन है? नितिन गडकरी के अधीन है, ठीक है। ये भी पूछा जा सकता है। स्वास्थ्य का बजट, ये तीनों जो डिपार्टमेंट है काफ़ी इंपॉर्टेंट है और पेपर में पूछे जाने के काफ़ी ज़्यादा चांसेस हैं। उनमें सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट है स्वास्थ्य बजट, क्योंकि आपको पता है क्या चल रहा है अभी, कोरोना काल अभी चल रहा है। तो कितना बजट है स्वास्थ्य के लिए? दो दशमलव दो तीन लाख करोड़ है, ठीक है। और जो पिछला स्वास्थ्य बजट था दो हज़ार बीस इक्कीस का, उसका एक सौ सैंतीस परसेंट अधिक है, ठीक है, ये आपको ध्यान रखना है। तो कितने की वृद्धि हुई है ये पूछा जा सकता है, एक सौ सैंतीस परसेंट की वृद्धि हुई है, ठीक है। वर्तमान में कितना है? दो दशमलव दो तीन लाख करोड़।
कितने नए हेल्थ हेल्थ सेंटर बनेंगे? तो देखिए स्वास्थ्य से संबंधित हमारे पेपर में पूछे जाने के चांसेस काफ़ी ज़्यादा हैं, तो नए हेल्थ सेंटर बनाए जाएंगे पिचहत्तर हज़ार, ठीक है। जल जीवन मिशन शहरी, तो जल जीवन मिशन शहरी को दोबारा से शुरू किया जाएगा इस मिशन को, और इसके तहत दो दशमलव सतासी लाख करोड़ रुपए खर्च किए जाएंगे, ठीक है। अगला है हमारा इंपॉर्टेंट है कि अगले साल कितनी सड़कें बनेंगी या फिर अगले साल तक कितनी सड़कें बनाने का यहाँ पर जो अगला वित्त वर्ष है, ठीक है, यानी कि इस साल से 2020-21 में कितनी सड़कें बनाने का यहाँ पर सरकार ने लक्ष्य रखा है, तो वो लक्ष्य है पिचासी सौ किलोमीटर का, ठीक है। तो साढ़े आठ हज़ार किलोमीटर जो हाईवे की बात हो रही है यहाँ पर, ठीक है, वो छोटी मोटी सड़कों की बात नहीं हो रही है, हाईवे की बात हो रही है। तो कितने किलोमीटर सड़कें बनाने का सरकार ने यहाँ पर बात किया है, तो लगभग साढ़े आठ हज़ार किलोमीटर यहाँ पर सड़कें बनेंगी। सबसे महत्वपूर्ण बात, केंद्रीय विश्वविद्यालय खुलेगा लेह में, ठीक है। तो कौन से केंद्र शासित प्रदेश के अंदर सरकार ने केंद्रीय विश्वविद्यालय खोलने की अनुमति दी है या खेल खोलने का उन्होंने प्रस्ताव रखा है या खुलेगा, कहाँ खुलेगा? लद्दाख में, और लद्दाख का पर्टिकुलर जगह लेह में, ठीक है। अगला है बीमा क्षेत्र में एफडीआई। देखिए फॉरेन डायरेक्ट इन्वेस्टमेंट की बात हो रही है और बीमा क्षेत्र यानी कि इंश्योरेंस के अंदर क्या कर दिया गया है, 74% अब एफडीआई होगा, जो कि पहले कितना था, पहले 49% था, लेकिन अब इसको 25% बढ़ाकर कितना कर दिया गया, 74% कर दिया गया। और ऐसा करने के लिए कौन से एक्ट में बदलाव किया गया, जो था इंश्योरेंस एक्ट 1938, उसमें बदलाव किया गया है। तो आपको प्रश्न बन सकता है हाल ही में कौन से इंश्योरेंस एक्ट में बदलाव किया गया था, इंश्योरेंस एक्ट 1938 में। इसके तहत बीमा क्षेत्र में चौहत्तर फीसदी क्या कर दिया गया है, एफडीआई को यहाँ पर अलाउ कर दिया गया है, ठीक है, जो कि पहले उनपचास परसेंट था। अगला इंपॉर्टेंट पॉइंट है हमारा सरकारी बैंकों के लिए धनराशि। तो जो सरकारी बैंक है उनकी मदद के लिए सरकार ने बीस हज़ार करोड़ रुपए यहाँ पर आवंटित किए हैं। अगला इंपॉर्टेंट है आदिवासी इलाकों में एकलव्य स्कूल कितने खोले जाएंगे। देखिए तो आदिवासी इलाकों में साढ़े सात सौ एकलव्य स्कूल खोले जाएंगे, यह आपको ध्यान में रखना है। एक और चीज़, सौ से ज़्यादा नए सैनिक स्कूल भी खोले जाएंगे और पंद्रह हज़ार स्कूलों को आदर्श स्कूल बनाया जाएगा। तो पेपर में प्रश्न बन सकता है कि कितने स्कूलों को आदर्श स्कूल बनाया जाएगा, तो वो है पंद्रह हज़ार स्कूल, ठीक है। अगला है पेट्रोल पर लगा कृषि सेस। ये काफ़ी इंपॉर्टेंट बात है। देखिए कृषि सेस, एग्रीकल्चर सेस यहाँ पर लगा है और ये कितना लगा है, ये लगा है पेट्रोल के ऊपर की अगर हम बात करें तो पेट्रोल पे लगा है ढाई रुपये प्रति लीटर और अगर डीजल की बात करें तो डीजल पर लगा है चार रुपये प्रति लीटर, ठीक है। तो दोनों पे अलग-अलग है, आपको प्रश्न डायरेक्टली बन सकता है कि पेट्रोल पर कितना कृषि सेस लगाया गया है, ढाई रुपये प्रति लीटर, डीजल पर कितना लगाया गया है, चार रुपये प्रति लीटर, ठीक है।
और एक और चीज़ इसके अंदर, एक और हमारा जो यहाँ पर पॉइंट है ये है कि बैंक के डूबने पर अब ग्राहक को 5 लाख मिलेंगे, ठीक है। इसका मतलब क्या है, देखिए क्या होता है, जब बैंक ज़्यादा ही कर्जे में चला जाता है, बैंक डूब जाता है, तो जिस जितने भी लोगों के उसके अंदर पैसे होते हैं उनका भी पैसा डूब जाता है। तो अब सरकार ने हर्जाने के तौर पर या जो उनका मुआवजा होगा, मुआवजे के तौर पर पहले 1 लाख रुपए दिए जाते थे, लेकिन अब 5 लाख रुपए दिए जाएंगे, ठीक है। तो ये आपको ध्यान में रखना है। इसके अलावा और कौन-कौन सी चीज़ें इसके अंदर की गई हैं, देखिए एक और इम्पॉर्टेंट बात यहाँ पर बताई गई है। अब ये सब बातें हैं ये आप इनको कॉपी में लिख सकते हैं, ठीक है। सबसे पहले जो गोल्ड एक्सचेंज होता है, जैसे आप करेंसी एक्सचेंज करते हैं ना, तो गोल्ड एक्सचेंज है तो उसको भी रेगुलेट करेगा सेबी, तो ये बताया गया है इसके अंदर। एक और चीज़ इसके अंदर बताई गई है कि जो पब्लिक बसेस हैं, तो पब्लिक बसेस के लिए 18,000 करोड़ रुपए यहाँ पर खर्च किए जाएंगे, ठीक है। जो प्रवासी मजदूर हैं उनके लिए खाद्य सुरक्षा जो योजना है वो लागू की जाएगी, यानी कि जिसके तहत one nation one ration card योजना को लागू किया जाएगा पूरे भारत में, ठीक है। इसके अलावा जो राष्ट्रीय रेल योजना है, ठीक है, काफ़ी इंपॉर्टेंट है, राष्ट्रीय रेल योजना 2030, उसको यहाँ पर लागू किया जाएगा, ये आपको ध्यान में रखना है। और मेट्रो के लिए भी यहाँ पर पैसा दिया गया है सरकार की तरफ से, कितना रुपए दिया गया है, 11,000 करोड़ रुपए मेट्रो के लिए दिए गए हैं, ठीक है। कोची, बेंगलुरु और दो शहर और है, वहाँ पर जो मेट्रो सेवा है उसको शुरू किया जाएगा। दो प्रकार की मेट्रो सेवाएं हैं, कौन-कौन सी हैं, एक है मेट्रो लाइट और एक है मेट्रो नियो, ठीक है। तो नियो और लाइट ये दो प्रकार की मेट्रो सेवा की गई हैं। एक और चीज़ इसके अंदर की गई है कि जो 75 प्लस हैं, यानी कि 75 साल से अधिक उम्र के जितने भी व्यक्ति हैं जिनकी पेंशन है उनको, और जिनकी ब्याज है उनके ऊपर, मतलब 2.5 लाख जितना भी उनके ऊपर वो होता है कि टैक्स अगर लगता है तो उनको टैक्स फ्री वहाँ पर कर दिया गया है, यानी कि 75 साल से ऊपर उनके ऊपर टैक्स नहीं लगेगा, ठीक है। एक और चीज़ यहाँ पर जो सबसे महत्वपूर्ण बात बताई गई है कि 2021-22 का जो वित्तीय वर्ष है इसमें जो वित्तीय घाटा होगा, जिसको हम बोलते हैं फाइनेंशियल डेफिसिट, वो कितना रहने का अनुमान है, तो वो रहने का अनुमान है 6.8%। ये सबसे महत्वपूर्ण बात है, जो कि 2020-21 में कितना रहा था, ये 9.5% रहा था, ठीक है। और ये कितना रहेगा अब, ये बोला गया है सरकार की तरफ से 6.8% इसके रहने का अनुमान है, ठीक है फ्रेंड्स। तो फ्रेंड्स ये था हमारा बजट से संबंधित सभी महत्वपूर्ण प्रश्नों को हमने यहाँ पर कवर करने की कोशिश की है। उम्मीद करता हूँ आपको अच्छे से समझ में आया होगा और काफ़ी सारे इंपॉर्टेंट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन आपको यहाँ पर देखने को मिले होंगे। वीडियो पसंद आता है वीडियो को लाइक ज़रूर करें, शेयर ज़रूर करें और चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें। Thank you friends.